हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों अगेन हम लोग इस वीडियो में इसी की चर्चा यहाँ पे करने वाले, जो कि हम लोग लगातार हमारे रोज़ के जब बाज़ार चलते हैं उसके बाद एक तो वीडियो इसी के ऊपर बनता है कि बाज़ार में यहाँ पे गिरावट हम लोग को लगातार देखने को मिल रही है। एंड आज के दिन की भी अगर हम लोग गिरावट देखें तो बहुत ही अच्छी खासी डिसेंट गिरावट है, राइट। इसके पहले जो गिरावट थी वो ज़रूर वहाँ पे भी थी, बट आज का दिन एक हम लोग कह सकते हैं कि अच्छा खासा गिरावट, मतलब लगभग sensex की बात करें तो हज़ार पॉइंट भी आप चाहो तो बोल सकते हो, लगभग दो परसेंट के आसपास रफली अगर आप चाहो तो बोल सकते हो। एंड सिमिलर पैटर्न की अगर हम लोग बात करें nifty की भी, तो nifty में भी लगभग 250 पॉइंट से भी ज़्यादा की गिरावट, यहाँ पे भी दो परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिल रही है। सो बहुत ही शानदार तरीके से यहाँ पे बाजार हम लोग को नीचे जाते हुए देखने को मिल रहा है। एंड एज यूजुअल जैसे मैं हमेशा आप लोगों को कुछ चीज़ें सिखा के रखा हूँ, वो भी अगर आप लोग फॉलो करोगे तो आप लोगों को कुछ ना कुछ पॉइंट्स ज़रूर पकड़ने के लिए मिल जाएंगे। सो यहाँ पे भी हम लोग बात करेंगे कि कौन से रीज़न यहाँ पे फिट बैठते हैं कि जिसके कारण ये बाजार में प्रेशर डेवलप हो रहा है। कुछ रीजंस ऐसे हैं जो कि हम लोग कह सकते हैं एक से दो दिन तक बाजार को परेशान कर सकते हैं, सिर्फ इंडियन मार्केट को नहीं बल्कि दुनिया के मार्केट को। यस, एंड कुछ एक दो पॉइंट्स ऐसे हैं जो कि इंडियन मार्केट के लिए ही ज़्यादा सरदर्द यहाँ पे रहने वाले, मतलब बाजार में प्रेशर क्रिएट कर सकते हैं। तो एक एक रीज़न को हम लोग यहाँ पे आइडेंटिफाई करेंगे एंड उसी से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन यहाँ पे जानने की कोशिश करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि कल के दिन बाजार भी कैसे रहा, कौन सा अमेरिकन बाजार। सो अमेरिकन बाजार आप देख सकते हो बिल्कुल फ्लैट, राइट, कोई यहाँ पे ज़्यादा मूवमेंट नहीं है बिल्कुल। आप मतलब जहाँ से ओपन हुआ वहीं पे क्लोज हम लोग कह सकते हैं, थोड़ा सा नीचे, राइट। तो उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे देखें आज का दिन अमेरिकन बाजार के लिए, सिर्फ अमेरिकन बाजार नहीं पूरे दुनिया के मार्केट के लिए ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि एफ ओ एम सी की मीटिंग जो दो दिन हम लोग को चलते हुए देखने को मिलने वाली है वो आज से ही हम लोग को सारी चीज़ें होते हुए देखने को मिलने वाली है। खैर उसके ऊपर हम लोग थोड़ी देर बाद बात करेंगे, पहले एक बार अमेरिकन बाजार का फ्यूचर देख लेते हैं, राइट। ये हमारे मार्केट के साथ चलता है, आप सभी लोगों को पता है। सो अमेरिकन बाजार का फ्यूचर आप देख सकते हो, फटाफट यहाँ पे भाग रहा है या फिर भाग रहा है मतलब चल रहा है। यहाँ पे लगभग डेढ़ सौ पॉइंट की गिरावट यहाँ पे हम लोगों को देखने को मिल रही है। सो हम लोग कह सकते हैं कि फ्यूचर्स के ओर से हम लोग को थोड़ा सा अंदाज़ा, ये देखिए अमेरिकन बाजार के फ्यूचर का चार्ट पैटर्न आप कह सकते हैं ऐसे डिमिनिशिंग मैनर में ही देखने को मिल रहा है, राइट। सो हमारे nifty में भी थोड़ा बहुत वैसे ही चार्ट पैटर्न क्रिएट होते हुए देखने को मिला है। उसी के साथ साथ आप सभी लोगों को पता है ग्लोबल मार्केट के और एक संकेत होते हैं जो कि दुनिया के जितने भी बड़े इंडाइसेस हैं, मेजर ग्लोबल इंडाइसेस, उसको भी देख लेते हैं। उसमें स्पेसिफिकली हम लोग यूरोपियन बाजार देखते हैं। सो यूरोपियन बाजार की अगर हम लोग बात करें, क्या वहाँ से कोई सपोर्ट आया है? चांसेस तो बहुत ही कम है, वहाँ पे भी लाल निशान के ही चांसेस रहेंगे। तो आप देख सकते हो वहाँ पे भी लगभग एक परसेंट के आसपास, मतलब हम लोग कह सकते हैं हाफ परसेंट एक परसेंट के आसपास ही हम लोगों को यूरोपियन बाजार में भी ठीक ठाक ही यहाँ पे नॉर्मल यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। कोई बड़ी गिरावट तो नहीं है, बट यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि एफ ओ एम सी की मीटिंग आज के दिन बहुत ही ज़्यादा, आज एंड कल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले करने वाली है। एंड इस मीटिंग की सबसे खासियत बात यह है कि गवर्नमेंट बदलने के बाद फर्स्ट टाइम यहाँ पे जो बाइडन, राइट, उनके जो पार्टी डेमोक्रेट हम लोग यहाँ पे बात कर सकते हैं, उनके अंदर मतलब हम लोगों को ये सारी चीज़ें होती हुई देखने को मिलने वाली है।
सो दोस्तों, जो लोग मेरे चैनल से बहुत ही पुराने समय से जुड़े हुए, मैंने हमेशा आप लोगों को कहा है कि कभी भी ऐसे F M, F O M C की जब भी मीटिंग होती है, पूरा मार्केट, मतलब सिर्फ इंडियन मार्केट नहीं, पूरे दुनिया के मार्केट उस मीटिंग के ऊपर नज़र टिकाए बैठे रहते हैं, राइट। उसी के साथ साथ जब भी फेडरल रिजर्व की भी हम लोगों को कोई ना कोई बड़ी अनाउंसमेंट मीटिंग देखने को मिलती है, उसका आउटकम देखने को मिलता है, तभी भी पूरे दुनिया के मार्केट उसके ऊपर फोकस रखता है। तो आज के दिन भी हम लोग को यही चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलने वाली है। अगर हम लोग बात करें एफ ओ एम सी मीटिंग की, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं सब कुछ इसी से रिलेटेड हम लोग को देखने को मिल रहा है, मतलब मिलने वाला है। जो एफ ओ एम सी की जो मीटिंग है वो क्या और यहाँ पे वॉलेटिलिटी क्रिएट कर सकती है। उसी के साथ साथ आप देख सकते हो यहाँ पे जो बहुत सारे बैंक से वही यही बता रहे कि एफ ओ एम सी मीटिंग हम लोगों को सबसे ज़्यादा स्पॉटलाइट उसी के ऊपर यहाँ पे हम लोगों को आज और कल यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। ये आप देख सकते हो। उसी के साथ और what to expect from the this week's Fed meeting. Fed मतलब एफ ओ एम सी का जो एफ है उसी को फेड यहाँ पे बोलते हैं। सो, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो संडे के दिन भी मैंने इससे रिलेटेड ऑलरेडी छोटा पॉइंट कवर किया था। वहाँ पे भी मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे जो मेजर चेंजेस है पॉलिसीज़ में वो कोई भी यहाँ पे नहीं रहेंगे। जो पुराने उनके जो रेट सब कुछ हम लोगों को देखने को मिला था वो स्टेबल ही यहाँ पे देखने को मिलने वाले, मतलब अनचेंज यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं 99.9999%। बट यहाँ पे ज़रूर उनकी जो कमेंट्री रहेगी उसी के साथ साथ इकोनॉमी का आगे का जो आउटलुक भी हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं, राइट। जो डेटा रहेगा वो भी देखना पड़ेगा एंड उसी के साथ साथ जो जॉब लॉस से रिलेटेड डेटा है उससे रिलेटेड जो भी कमेंट्री रहेगी, जो जो बाइडेन के हिसाब से हम लोगों को सारी चीज़ें देखने को मिलने वाली है, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पे प्ले करने वाली है। एंड ये न्यूज़ कंप्लीटली इंटरनेशनल लेवल के मार्केट को यहाँ पे हम लोग को हिला सकती है। इस टाइप की न्यूज़ यहाँ पे हम लोग को देखने को मिल रही है। सो याद रखना, सिर्फ इंडियन मार्केट टॉप पे नहीं है, दुनिया के तमाम मार्केट अगर आप देखोगे तो अच्छे खासे जो कोविड के वक्त उन्होंने लो बताया था उसे से लेके अभी अच्छी तरीके से वो हायर लेवल पे है। सो इसी का इंपैक्ट हम लोग को अच्छा खासा यहाँ पे देखने को मिल चुका है। सो जैसे मैंने कहा दोस्तों, इसका जो इंपैक्ट रहेगा वो एक दो दिन तक यहाँ पे रह सकता है, क्योंकि आज के दिन यहाँ पे जो मीटिंग रहेगी दो दिन चलती रहती है। सो इसी से रिलेटेड जो भी आउटकम आएगा बहुत ही मेजरली यहाँ पे उसका इंपैक्ट देखने को मिलेगा। डो जोन्स के ऊपर अभी आप लोगों की नज़रें बहुत ही सख्त यहाँ पे होनी चाहिए, राइट। ऑल दो हम लोग इन्वेस्टर है, बट स्टिल आपका जो इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने का जो रवैया होना चाहिए वो ट्रेडर की तरह होना चाहिए। ट्रेडर को एक एक सेकंड का इन्फॉर्मेशन होना चाहिए, वरना वो कभी भी पैसा लूज कर सकता है। सो, यही कहना चाहूँगा, इन सारी चीज़ों के ऊपर आप लोगों का फोकस यहाँ पे रहना चाहिए। सो, ये तो हो गया एक रीज़न, जैसे मैंने कहा एक दो दिन के लिए यहाँ पे ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। उसके बाद आ जाते सेकेंड नंबर के रीज़न के ऊपर, और वो रीज़न बहुत ही सिंपल है दोस्तों, आप लोग यहाँ पे इमेज से ही अंदाज़ा लगा सकते हो। यस दोस्तों, ये बैग देखते ही आप लोगों को अंदाज़ा आ जाता है बजट से रिलेटेड। यस दोस्तों, ये बजट से पहले हम लोग बोलते हैं ना, एक नर्वसनेस मार्केट में रहता है, एंड ये इससे पहले भी हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल चुका है। सो बजट से रिलेटेड मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, कुछ डेटा यहाँ पे मैंने इंटरनेट के ऊपर खुद कलेक्ट करके यहाँ पे देखा था, तो मैं आपको कुछ पॉइंट्स यहाँ पे याद दिलाना चाहूँगा। यहाँ पे जैसे कि जो बजट का पीरियड रहता है ना, मतलब अगर हम लोग पकड़े ये जो पीरियड है वो बजट का है, एग्जैक्ट इस दिन बजट रहने वाला है, सो उसके पाँच दिन, यस दोस्तों कितना, बजट के पहले के पाँच दिन एंड बजट के बाद के पाँच दिन, ये बाजार में बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी क्रिएट करते हैं। मतलब जो अप्स एंड डाउन्स आप लोगों को देखने को मिलते हैं ना, वो यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। सो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो जैसे मैंने बताया पिछले दस साल की हिस्ट्री निकाल के अगर आप देखते हो कि यहाँ पे बजट के पहले के जो चार पाँच दिन रहते हैं, सो उसमें हम लोगों ने देखा कि यहाँ पे लगभग पाँच बार मार्केट में यहाँ पे बड़ी गिरावटें हम लोगों को देखने को मिली। बड़ी गिरावट मतलब उसी टाइप के करेक्शंस देखने को मिले क्योंकि एक्सपेक्टेशन बहुत ज़्यादा रहते हैं। एंड ड्यूरिंग द बजट की अगर हम लोग बात करें, मतलब जिस दिन बजट रहता है, आप लोगों को पता है कि बजट के दिन अगर सैटरडे भी आया मार्केट ओपन रखा जाता है, जो कि लास्ट टाइम भी आप लोगों ने देखा रहेगा। सो बजट के दिन अगर हम लोग बात करें आउट ऑफ टेन छः बार मार्केट ने क्या किया है, नेगेटिव मतलब निराशा दिखाई है, माइनस में लेके गया है मार्केट, राइट। दो एक दो बार ऐसा रहा है कि बिल्कुल मॉडरेट, ज़्यादा कोई रिएक्शन नहीं, और एक बार तो बहुत ही अच्छी तरीके से भागा था। एंड आफ्टर द बजट अगर हम लोग पाँच दिन की बात करें सो लगभग तीन से चार बार हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिला था कि यहाँ पे बाजार हम लोग को प्रेशर में देखने को मिला था। सो हम लोग कह सकते हैं कि बजट का जो ओवरऑल ये जो पैकेज देखने को मिलता है, on budget, before budget and after budget, so ज़रूर ये वॉलेटिलिटी क्रिएट करने वाला ही पीरियड रहता है। एंड सबसे खास बात अगर हम लोग बात करें इस वक्त की, हमारा पीई रेशो इतने टॉप पे है, मार्केट पूरे टॉप पे है, सो इसमें ये जो गिरावट रहेगी वो तो आम बात है। आने वाले जो नेक्स्ट दो भी दिन यहाँ पे रहने वाले हैं बाजार के लिए, इसी तरीके से हम लोग को प्रेशर शायद से क्रिएट करते हुए देखने को मिल सकते हैं। अनटिल एंड अनलेस कोई बड़ी न्यूज़ आ जाए तो बात डिफरेंट है, right. And during the budget also, मतलब फर्स्ट फेब की भी अगर हम लोग बात करें, हिस्ट्री में देखा गया है कि एक्सपेक्टेशन इतने रखे जाते हैं कि यूजुअली गिरावट ही हो जाती है। बट इस वक्त की अगर गिरावट हो गई, अगर एक्सपेक्टेशन के मुताबिक बजट में अनाउंसमेंट नहीं होती है, सो डेफिनेटली गिरावट बहुत बड़ी भी यहाँ पे हो सकती है, राइट। तो ये सबसे बड़ा रीज़न है जो कि सेकंड हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। एंड जैसे मैंने संडे के दिन भी बताया था एंड कल के दिन भी बताया था, यस ट्वेंटी सिक्स की अगर मैं बात करूँ, जनवरी छुट्टी थी, तभी मैंने बताया था कि आने वाले तीन दिन रहने वाले बहुत ही ज़्यादा क्रूशल यहाँ पे रहने वाले हैं। सो इसी के चलते हम लोग कह सकते हैं ये दो इंपॉर्टेंट रीजन्स है यहाँ पे बाजार में हम लोग को लगातार प्रेशर देखने को मिल रहा है। एक तो फर्स्ट इंटरनेशनल लेवल की न्यूज़ है जिसके चलते पूरे दुनिया के मार्केट में हम लोग को प्रेशर जरूर देखने को मिला है, तो इंडियन मार्केट में भी था एंड प्लस हमारे मार्केट में और बजट से रिलेटेड तड़का भी लग रहा है, तो और भी प्रेशर यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो आज के दिन की जो रात एफओएमसी की जो मीटिंग रहेगी, ज़रूर हम लोगों को देखना है कि वहाँ पे कोई अ, मतलब एडवर्स बड़ी न्यूज़ नहीं आनी चाहिए, स्टिमुलस पैकेज से रिलेटेड कोई बड़ा नेगेटिव न्यूज़ नहीं आना चाहिए, वरना बहुत ज़्यादा दिक्कतें, मतलब बाजार को गिरने के लिए और भी सॉलिड रीज़न यहाँ पे मिल जाएगा, इतना हम लोग ज़रूर यहाँ पे कह सकते हैं। और अगर हम लोग कोई आखिरी रीज़न यहाँ पे देखें तो ज़रूर हम लोगों को यहाँ पे पता नहीं है कि फॉरेन पोर्टफोलियो या फिर फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, राइट, अगर हम लोग देखें तो पिछले दो दिनों से तीन दिनों से बहुत ही माइनर सा वो प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं।
जब ये बहुत बड़े पैमाने के ऊपर पैसा निकालेंगे तो आज का डेटा हम लोगों को देखना पड़ेगा। अभी तक अगर आप डेटा चेक करोगे तो शायद से अपडेट नहीं हुआ होगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी तक फॉरेन इन्वेस्टर ने जो भी पैसा निकाला है वो टेम्पररी चेंज देखने को मिल रहा है, राइट। जिस टाइप से उन्होंने इन्वेस्ट किया है, मतलब उनकी इन्वेस्टमेंट आप लोगों ने देखी होगी, इससे पहले भी साठ हज़ार करोड़, राइट, दस हज़ार करोड़, इतने बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट मंथली देखने को मिली है। सो इसके हिसाब से पाँच सौ करोड़, सात सौ करोड़, ये कोई बड़ी गिरावट, आ, मतलब विड्रॉवल, ये कोई बड़ा प्रॉफिट बुकिंग अभी तक तो यहाँ पे देखने को नहीं मिला है। बट ज़रूर हम लोगों का यही काम है कि फॉरेन इन्वेस्टर की अगर हम लोग बात करें, आप देख सकते हैं ये पच्चीस जनवरी का डेटा हमारे सामने है, ये यहाँ पे सत्ताईस का आज का डेटा हम लोग को देखना है। चांसेस यहाँ पे सेलिंग के ही रहेंगे, बट ये सेलिंग अगर बहुत बड़ी रहेगी तो हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे फॉरेन इन्वेस्टर शायद से बजट के पहले यहाँ पे थोड़ा सा नेगेटिव रुख अपनाते हुए देखने को मिल सकते हैं, बट पॉसिबिलिटी वापस बहुत ही रेयर नज़र यहाँ पे आती है। सो ये डेटा अभी आप लोगों के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे इस वीडियो को मतलब ख़त्म हो जाने के बाद ये आप लोगों ने देखना है एफ फॉरेन इन्वेस्टर का डेटा कि यहाँ पे क्या बदलाव हुए। उसी के साथ साथ उसके बाद जो सेकंड डेटा रहेगा वो कौन सा रहेगा, अमेरिकन बाजार डो जोन्स देखना है आज के दिन। एंड थर्ड एफओएमसी की जो मीटिंग रहेगी वो भी आप लोगों को यहाँ पे देखनी पड़ेगी कि क्या एग्जैक्टली यहाँ पे चल रहा है। तो ये बहुत सारा होमवर्क करना पड़ेगा एंड वो भी ड्यूरिंग द मार्केट, मतलब मार्केट बंद होने के बावजूद ये सारी चीज़ों के ऊपर आप लोगों को फोकस यहाँ पे रखना है, तब जाके आप लोगों को कुछ अंदाज़ा यहाँ पे आ सकता है। बट अगेन कहना चाहूँगा एज ए इन्वेस्टर कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए आप लोगों को। इनफैक्ट इन्वेस्टर के लिए ये मौके बहुत ही शानदार होते हैं कि बाज़ार जितना नीचे आए उतना उन लोगों के लिए अच्छे क्वालिटी स्टॉक नीचे खरीदने का भी मौका उनको मिलता रहता है। सो आज इसी से रिलेटेड कुछ और भी एक दो वीडियोस आ जाएंगे जो कि आप लोगों को इसमें बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है। सो आया आशा करता हूँ दोस्तों बाजार में गिरावट के कुछ छोटे मोटे कारण मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिए हैं एंड यही कारण शायद से आने वाले बजट से पहले एक दो दिन तक रिपीट होते हुए देखने को मिल सकते हैं। सो फिलहाल इस वीडियो को यहीं पे रोकना चाहूँगा। अगर वीडियो पसंद है तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।